सूत सूत महाप्राज्ञ व्यास शिष्य नमोस्तुते, धन्यस्त्वं सैव वर्योऽसि वर्णनीय महद्गुणः। श्रीमक्षिव पुराणस्य श्रवणस्य विधिं वद, येन सर्वलभेत् श्रोता संपूर्णं फलमुत्तमम्। अब आपके शहर में भी हमारा मिलना हो सकता है। फिलहाल मैंने दिल्ली और लखनऊ में मिलने का जो है वो कार्यक्रम बनाया है। अगर आप मिलना चाहते हैं, निसंदेह आसानी से मुझसे मिल सकते हैं अपने ही शहर में। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने रविवार के कार्यक्रम में राहु का विभिन्न राशियों में बैठे होने का कैसा परिणाम होता है, इसी कार्यक्रम के साथ उपस्थित हूं। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। शिव पुराण के छठवें अध्याय पर पहले श्लोक की हमारी यात्रा है, जिसमें सौनक जी ने सूत जी से कहा है। ध्यान से समझिएगा, इसमें पीछे दो कथाएं आती हैं उसके महात्म्य की, मैंने वो नहीं पढ़ी है, पर अब यहां से आपको यह पता चलेगा कि कथा के श्रवण करने की विधि क्या है। तो यहां सूत जी से सौनक जी ने कहा है। सौनक जी ने पूछा है, ये कहा है कि हे सूत जी, व्यास के शिष्य आप हैं। सूत जी किसके शिष्य हैं? व्यास जी के। आप, आपको नमस्कार करता हुआ मैं आपसे ये प्रश्न पूछता हूं कि आप इस परम कल्याण में शिव पुराण के श्रवण की विधि बताइए, जिससे से सभी श्रोताओं को संपूर्ण तरीके से उत्तम फलों की प्राप्ति हो सके। इस महान ग्रंथ, महान शिव पुराण के सुनने की क्या विधि है? अब इसका उत्तर व्यास जी के शिष्य सूत जी कल देंगे। आइए विषय पे लेके आता हूं। राहु मेष में है किसी व्यक्ति की कुंडली में, किसी व्यक्ति की कुंडली में वृषभ में है, किसी में वो मीन में होंगे, किसी में कर्क में, किसी में किसी में भी होंगे। पर यह कैसे जाना जाए कि ये राहु किस राशि के लिए शुभ होते हैं और किस राशि के लिए अशुभ होते हैं? यहां इससे पहले कि मैं राशि के कार्यक्रम पे लेके आऊं कि राहु कैसे बैठे हैं, किस राशि में उसका क्या परिणाम है, उससे पहले आपको राहु के कुछ प्रमुख कारक क्षेत्रों के बारे में बता देता हूं। ये राहु जो है ना, ये आप इनको ऐसे समझ लीजिए कि ये तिकड़म है, जिसको जैसे घर में जाले लग जाते हैं, यही वो जाले हैं। गंदगी है, कष्ट है, क्रोध है, ईर्ष्या है, छल है, द्वेष है, भ्रम है। विधवा महिलाओं का जो कारक होता है, जैसे अगर किसी स्त्री की कुंडली में राहु की दशा चले और अगर उनकी कुंडली में पत्नी पक्ष पति पक्ष कमजोर है, तो इसी राहु की दशा में वो महिला जो होती हैं वो विधवा होने की स्थिति में चली जाती है, वो विधवा हो जाती है। मतलब राहु जब अपनी दशा में आएंगे तो वो क्या करेंगे, उदाहरण देता हूं। मतलब जिन जिन क्षेत्र के राहु कारक होते हैं अपनी दशा में वो उस जातक को वैसा बनाना चाहते हैं। जैसे राहु अगर छल है, छद्म है, वेशधारी है, जब छद्म वेशधारी है, जैसे झूठ है, तो अब राहु की दशा जब आएगी तो क्या होगा कि वो व्यक्ति उस राहु की दशा के कारण वो राहु उसको अपनी तरफ खींचेंगे और व्यक्ति से झूठ बोलवाना चाहेंगे। ऐसा लालच है तो राहु की दशा में व्यक्ति में वो राहु ऐसा कोशिश करेंगे कि व्यक्ति लालची हो जाए, है ना। अगर राहु की दशा में, जैसे मान लीजिए अगर किसी की कुंडली में राहु की दशा चली और पति भाव कमजोर है या पत्नी भाव कमजोर है, तो उस दशा काल में ये राहु चाहेंगे कि आप विधवा हो जाएं या विधुर हो जाएं, ऐसा ये राहु ऐसा। उसके बाद ये नहीं चाहते हैं कि आपका काम सरपट दौड़े। क्यों? क्योंकि इनकी जो प्रकृति है, मतलब ये जो इनका जो स्वरूप है वो किसी ऐसे रेंगने वाले जीव की तरह है, अजगर की भांति, बहुत भारी है, बदबूदार है, गंदा है, मिथेन है, मतलब जहां पे कीचड़ है और उससे मतलब जो है वो बुलबुले निकल रहे हैं, इतनी गंदगी है, ऐसे है। उसके बाद युद्ध है। राहु आपको, आप राहु सीमाओं के कारक होते हैं, तो जरा सोच के देखिए कि राहु सीमाओं के कारक होंगे तो क्या करेंगे अपनी दशा काल में। जब राहु आएंगे, चाहे महादशा में चाहे अंतर्दशा में, वो आपको सीमा का कारक होगा। मतलब सीमाओं का अगर ग्रह राहु कारक होगा तो जब कभी भी अपनी दशा में आएंगे आपको सीमाओं में बांधेंगे। अब ये सीमाओं में कैसे बांधेंगे? तो संभव है कि वो आपके पराक्रम को अवरुद्ध करे, वो संभव है कि आपके मेहनत करने के मन को कमजोर कर दे, मन ना करे, मन करेगा ऐसे बैठे रहें दिन भर बिस्तर पे सोए रहें, कुछ भी काम करने का मन ना करे, तो वो आपकी सीमाओं को अवरुद्ध कर रहा है। या फिर ये कह सकते हैं आपको सीमा में बांध रहा है, जकड़ रहा है। आलस्य देंगे, प्रमाद देंगे, वैमनस्व देंगे, झगड़ा देंगे, युद्ध देंगे। कई बार भयंकर बीमारियां हो जाती हैं, जैसे कालरा फैल जाए, प्लेग फैल जाए, जैसे आप मान सकते हैं कि जैसे जो भयंकर बीमारियां होती हैं वो सब उन्हीं के प्रभाव में होता है। एक ऐसा व्यक्ति जो आपका मित्र हो जाएगा जो बदबू से युक्त है, जो भरा है, और आपको वही अच्छा लगेगा, आप चाहेंगे कि मैं उसी के साथ बैठा रहूं। एक ऐसा मित्र जो बिल्कुल कुछ भी काम नहीं करता है, आपको भी लपेटे में रखेगा, आप उसी के साथ बैठना चाहेंगे। और ऐसा भी होता है कि आपको जब आपकी कुंडली में राहु जब एक्टिव होते हैं तो वो आपको ऐसे माथे पे सींग लगा दे और उसको भले दिख नहीं रहा है, उसको भले दिख नहीं रहा है, वो भले चल नहीं सकता, वो भले किसी वस्तु के ऊपर रेंग करके चलेगा, पर फिर भी आपको ये कभी एहसास नहीं होने देगा कि उसको नेत्र नहीं और उसके पास शक्ति नहीं है, वो बल नहीं है, वो बलहीन है।
जिसका परिणाम ही किसी दूसरे के ऊपर आश्रित होकर के आता है। जरा सोच के देखिए कि राहु तब तक वो उनका कोई, आप लोग जानते हैं कि उनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, मतलब कुछ है नहीं, वो नोड है। वो एक ऐसी, जैसे अगर मान लीजिए मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, तो अगर मान लीजिए ये कोई गोल वस्तु है, जैसे मान लीजिए ये गोल है, तो यहां पे अगर सूर्य है तो यहां इनको रोशनी मिलेगी, इस क्षेत्र के इस विशेष भाग पे रोशनी मिलेगी, इधर अंधेरा है, लेकिन इधर कभी तो उजाला आएगा। राहु जो है वो इधर, जैसे अगर यहां पे सूर्य है तो इधर कभी तो उजाला आएगा, क्योंकि सभी चीजें घूम रही हैं, तो एक समय पे यहां उजाला है, एक समय पे यहां उजाला है, एक समय यहां अंधेरा, एक समय यहां अंधेरा। लेकिन ये जो ऊपर का क्षेत्र है और नीचे का क्षेत्र है वो सदैव एक जैसा रहता है, वो कभी बदलेगा तो कभी ज्यादा कभी कम, मतलब वहां पे जो चीजें हैं वो बिल्कुल बदलने वाली हैं। अब वो किस चीज पे निर्भर करेगा कि गति कैसी है, घूर्णन का काल कैसा है, विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक घटनाएं कैसी घट रही हैं, तो ऊपर का जो नोड होता है वो सदैव कंफ्यूजन में रहता है, वही है राहु। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि व्यक्ति के जीव को जो भ्रम होता है किसी भी चीज को लेकर के, तो उसके कारक राहु हैं। राहु को भ्रम का कारक होता है। और ये तो इतने भ्रम वाले हो जाते हैं कि कई बार ग्रंथ ये भी कहता है कि सही को सही, गलत को गलत ना कह के सही को गलत, गलत को सही कह दे। हम्म। और व्यक्ति अपने वास्तविक जो ऊर्जा है या जो उसका वास्तविक अनुभव है, वो उसके पास जितनी वास्तविक सामर्थ्य है, कई बार व्यक्ति उसको भी समझ नहीं पाता है। और कई बार तो इतनी भी परेशानी दे देते हैं ये ग्रह कि आरंभ में जब अपनी दशा में आएंगे तो खूब देंगे। अब ऐसा आपको लगने लगेगा कि अब ये धन बटोरे नहीं बटोरने वाला, इतना आएगा। लेकिन जैसे जैसे उनकी दशा समाप्त होने वाली होती है या जैसे जैसे वो बीतता जाता है, आपके धन कमाने की गति भी अवरुद्ध होती जाती है और आप फिर अब इस अकुलाहट में रहते हैं कि कैसे और बटोरा जाए, और तब तक वो समय निकल चुका होता है। ऐसा। और ये राहु जो हैं, आपको मैं एक बात बता दूं, राहु घाव की आकृति है। जैसे मान लीजिए अगर किसी को कहीं शरीर के किसी अंग में एक फोड़ा हो जाता है, तो वो राहु जो है वो घाव की आकृति, मतलब वो फोड़ा कितना बड़ा है। और केतु क्या है, तो उस केतु की जो कारक क्षेत्र के अंतर्गत जो स्थिति आती है, वो उस घाव के अंदर बसा हुआ दर्द जो कि केतु है, वो दिखता नहीं है। दर्द सिर्फ उसी को होगा जिसको घाव है, और घाव को समझ वही सकता है जिसको घाव हुआ है, या तो डॉक्टर, फिर भी वो भी उसकी वेदना संवेदना को नहीं समझ सकता, वो उसको दवाइयां देगा, पर वस्तुतः जो उसको ढो रहा है वो उसका दर्द समझता है।
ये राहु कभी भी जिसका परिणाम अपने ऊपर है ही नहीं, जो कभी भी अपने बल पे चला ही नहीं है, जो अपने बल पे बोलता नहीं है, न तो व्याख्यान देता है, न तो कोई निर्णय लेता है, न तो कभी किसी प्रकार के डिट्टो किसी एक निर्णय पे जाकर के अटक जाए, ऐसा नहीं होगा। वो आपको भ्रम में रखेगा, आपको गलत लोगों से मित्रता करवा देता है। कई बार आंखों पे पट्टी से बंध जाती है निर्णय लेने में। कहा गया ना, बुद्धियाविहीन मत विभ्रम सर्वशून्यम विश्वम भयाति विषमापद मृत्यु तुल्यम। मतलब एक ऐसा, एक ऐसा प्रभाव जहां व्यक्ति जीवित है पर मृत्यु से ज्यादा नहीं है, है ना। तो अब ये बात आती है कि बहुत सारी चीजों के कारक होते हैं। बिंब के क-, जो, जो है वो कीचड़ के कारक हैं, वो सरपट चलने वाले, बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा, जैसे सर्प। सर्प क्या है? सर्प की तुलना और सर्प के गति की तुलना चंद्रमा से की गई है। जैसे चंद्रदेव जो हैं वो कभी कभी बहुत तीव्र हो जाते हैं, कभी मंद, मतलब वो एकदम बिल्कुल एक जैसे नहीं रहते। सर्प जो घुसता है वो कैसे अपने बिल में जब घुसता है बिल्कुल सीधा घुसता है। सर्प की, सर्प का जो बिल होता है तो वो कैसे घुसेगा? बिल्कुल सीधा। अगर यहां पे सर्प का कोई बिल है तो यहां से सर्प घुसेंगे तो कैसे घुसेंगे? बिल्कुल सीधा घुसेंगे, मतलब उस समय उसकी जो गति होगी वो बिल्कुल स्ट्रेट होगी। लेकिन जब वही सर्प बिल से बाहर निकलता है तो कैसे चलता है? आड़ा तिरछा, आड़ा तिरछा, आड़ा तिरछा, कभी ज्यादा तरंग दैर्ध्य कैसे होता है? एक होता है ना वो भौतिकी में आप लोग पढ़े होंगे, अवरक्त किरण एक होती है और एक परावैगनी किरण होती है। एक का तरंग दैर्ध्य ज्यादा होता है, एक का तरंग दैर्ध्य कम होता है। एक ऐसे लपेटे के साथ सर्प का चाल, सर्प की चाल, जैसे सांप सीढ़ी का खेल। तो ये वही चाल जिसकी तरंग दैर्ध्य निश्चित नहीं है कि वो कब बदल सकता है अपनी चाल। आधुनिक ज्योतिष में इसको बहुत सारी चीजों से विभूषित किया गया है। कई बार आपको अचानक अचानक के बदलाव के बारे में बताया गया है। ये अचानक से मतलब बिल्कुल ही पूरा ड्रामेटिक बदलाव देते हैं। ये राहु बहुत तुरंत बदल जाए। अब जिसके ऊपर से राहु है वो झूठ बोले, छल करे, भेदिया हो जाए, बहुत ज्यादा मतलब परेशान करने वाला हो जाता है। आप इसको किसी भी तरीके से निगेटिव ले सकते हैं। मुंह से बदबू आए, शरीर से दुर्गंध है, कपड़े गंदे हैं, फटे हैं, चिथड़े हैं, बहुत ही ज्यादा जो राहु की दशा में कई बार आपको बताऊं, बड़ा बढ़िया एक ग्रंथ में बात है कि ये ऐसे लोगों के संपर्क में रख देगा जो बिल्कुल ही एकदम निकृष्ट हैं, कामी है, खल है, दुश्मन है, दुष्चरित्रवान है, जिसका चरित्र है नहीं, चरित्रहीन है। ऐसे महिला के संपर्क में आपको लेके चला जाएगा जिसका कोई चरित्र नहीं है। ऐसे महिला के संपर्क में और ऐसे महिला के साथ संबंध बना लेता है व्यक्ति जो बिल्कुल ही हीन है। मतलब क्या हुई कि इसने आपके आंखों पे पर्दा डाला कि क्या सही और क्या गलत।
और ये राहु को बल और भी विभिन्न राशियों से मिल जाता है कि कब ये अच्छे होंगे, कब ये बुरे। अब बात करते हैं विभिन्न राशियों में राहु का फल। सबसे पहले बात मेष राशि की करेंगे। मेष राशि के लिए राहु अच्छे होते हैं। कई ग्रंथों में इन्हें बुरा भी परिणाम करते बताया गया है, लेकिन अगर किसी जातक की कुंडली में मेष राशि में राहु बैठे हैं तो निश्चित रूप से वो उसको ऐसा बना देंगे कि अब उसको ऐसा लगेगा जैसे मैं ही सब कर सकता हूं, बाकी कुछ कोई नहीं कर सकता। उसको ऐसा लगेगा जैसे पूरा का पूरा कंपनी जो है वो मेरे ही भरोसे चल रहा है, या पूरा जो सिस्टम है वो मुझ पे ही केंद्रित है। मतलब इसको अहमवादी भी कह सकते हैं। वस्तुतः वो काम करता है, ऐसा नहीं है, पर ये बात उसके दिमाग में बहुत ज्यादा बढ़ चढ़ करके दिखने लगती है। अहमवादी, ईगोइस्ट नेचर। हालांकि व्यक्ति पराक्रमी और अपने पराक्रम पे कई बार अपने समाज के छुपे हुए रहस्यों को पता लगाने वाला होता है और समय रहते लोगों को उनकी समस्या से निकालने वाला भी होता है। ये राहु मेष राशि के सामान्यतया ग्रंथों में अच्छे बताए गए हैं, पर व्यवहारिकता के मामले में ये कई बार व्यक्ति को ईगोइस्ट नेचर का बना देते हैं। तो ये बात मैंने कही कि ये राहु जो मेष राशि के होते हैं वो व्यक्ति को उद्यमी तो बनाते हैं, लेकिन परेशानी ये दे देते हैं कि उस व्यक्ति को बहुत ही ज्यादा आवेगी बना देते हैं, इंपल्सिव बना देते हैं, एग्रेशन दे देते हैं, मतलब गर्मी, क्योंकि ये मेष राशि है तो गर्मी से प्रभाव है, तो गर्मी हो जाती है व्यक्ति को, जल्दबाजीपन की प्रवृत्ति भी दे देते हैं। और वहीं अगर इस राहु की स्थिति गुरु से, चंद्रमा से, बुध से या शुक्र के साथ यहीं बैठी हो तो फिर थोड़ा बहुत गर्मी शांत होगा, ऐसी भी चीजें हैं, पर वो एक अलग विषय होगा। अभी मैं सिर्फ राशि की बात कर रहा हूं। वृषभ राशि वालों के लिए ये राहु अच्छे होते हैं। राहु को वृषभ राशि में उच्च का दर्जा भी दिया गया है और यहां के राहु अगर व्यक्ति की कुंडली में किसी भी भाव में वृषभ राशि में राहु बैठे हैं तो ये धन देते हैं और ये जितना भी मैंने निगेटिव वाली जो बातें कही हैं वो थोड़ी कम सी होती हैं, या वहां व्यक्ति थोड़ी अपनी समझ रखता है, बुद्धिमत्ता जागृत रहती है, लोगों की समझ होती है और अपने अनुभवों का फायदा उठा पाता है। अब बात अगर करेंगे कि राहु वृषभ के हैं तो अच्छे हैं, पर मिथुन के राहु अगर मृत्युअवस्था के बैठे हैं, मृत्यु को प्राप्त कर रहे हैं या वृद्ध होकर के बैठे हैं, तब ये मिथुन के राहु कमजोर होने लगते हैं। लेकिन अगर युवावस्था के बैठे हैं और मिथुन में बैठे हैं तब इनका परिणाम भी आपके लाभ के लिए जागृत रहेगा। यहां के लिए थोड़ा कमजोर मतलब स्वभाव पे काम करना है, यहां के लिए तो बहुत अच्छे हैं। नैसर्गिक रूप से ये बात हमेशा याद रखिएगा कि जिस राशि के लिए राहु अगर बुरे परिणाम मैं बताऊंगा वहां पर भी वो राहु अच्छे परिणाम करने वाले बनेंगे अगर उनकी डिग्री अच्छी है और अगर वो केंद्र में बैठे हैं। अगर केंद्र में सातवें भाव को छोड़ करके अगर चतुर्थ, दशम और लग्न में बैठे हैं और डिग्री में अच्छे बैठे हैं, 15, 16, 14, 12 से लेकर के 18 डिग्री के मध्य में राहु बैठे हैं और लग्न, चतुर्थ और दशम में बैठे हैं, तो ये राहु अच्छे होंगे, चाहे किसी भी राशि की बात कर रहा हूं। तो बात कर रहा था मैं कि अगर मिथुन राशि के राहु हैं और अवस्था में अगर वृद्ध नहीं है और मृत्यु को प्राप्त नहीं कर रहे हैं तो ये राहु आपको अच्छे परिणाम देंगे। लेकिन अगर ये अवस्था के मामले में कमजोर हो गए तो ये राहु फिर आपको कष्ट देने वाले बनेंगे। फिर ऐसी अवस्था में व्यक्ति को जाने अनजाने उसके जीवन में शत्रुता बनती रहती है और उसके किसी भी पराक्रम का परिणाम कमजोर मिलने लगता है। फिर वो बट्टा काट काट करके राहु आपको परिणाम देने लगते हैं। ये मिथुन की बात रही। ऐसे ही इसको आप समझ सकते हैं कि यहां से अब निगेटिव होगा। अगर राहु मिथुन में बैठे हैं तो यहां से ऐसे। अब कर्क की बात करते हैं तो कर्क में और सिंह में, यहां पे कर्क राशि में राहु सामान्यतया उतने अच्छे परिणाम नहीं करते, लेकिन कर्क के रासु, राहु जो होते हैं वो असंतुष्ट भी नहीं होते। मतलब आप इनको कह सकते हैं कि अगर आपकी कुंडली में राहु अवस्था के आधार पर बढ़िया बैठे हैं और कर्क राशि में बैठे हैं तो सामान्यतया ये कुछ हद तक आपके मन को आंदोलित करने के अतिरिक्त कुछ हद तक अच्छे परिणाम देंगे। जैसे सुख देंगे, मन थोड़ा भले चिंतित रहेगा पर धन आता रहेगा, एक्सीडेंट वगैरह का योग रहेगा पर आपके पास इलाज के पैसे रहेंगे, ऐसी चीजें होती हैं। मतलब धन से संबंधित समस्या नहीं देते, लेकिन ये मन को परेशान करने वाला बना देते हैं। या कई बार घर में कलह दे दे, माता के स्वास्थ्य को चिंताएं दे दे, पत्नी से मतभेद होता रहे, दुश्मनी बढ़ जाती है और व्यक्ति स्वयं के ऊपर ही कई बार फोकस नहीं कर पाता है, अपने काम में ही उलझा हुआ सा रहता है, वो उसको कोई परिणाम दिखता नहीं है। मतलब यहां के राहु सामान्यतया अशुभ होते हैं, पर कुछ मामलों में मन के मामले में अशुभ, लेकिन बाकी जैसे करियर के लिए, धन के लिए अच्छे परिणाम देने वाले बनते हैं। यहां भी वो सूत्र लागू होगा, वो हमेशा सभी पे लागू होगा। डिग्री में अच्छे तो अच्छे परिणाम देंगे। अब राहु को ये सिंह राशि, ये बड़ी राहु को प्रिय राशि है। यहां के राहु अगर मतलब आपकी कुंडली में चाहे सिंह राशि कहीं भी भाव में बैठी हो और उसमें राहु बैठे हैं, ये राहु के लिए बड़ी विलक्षण बात होती है। और यहां के बैठे राहु व्यक्ति को यश, मान, प्रतिष्ठा, धन और विवाह, इसके साथ व्यक्ति के जीवन में नया दौर, नई चीजें, नए लोग, नया कारोबार और नया पार्टनर देते हैं। मतलब सिंह के राहु शास्त्र के आधार पर ग्रंथ में कमजोर नहीं कहा गया है, इन्हें अच्छा कहा गया है। लेकिन यहां पे एक शर्त यह होगी कि उस राहु पे कम से कम एक से अधिक दो शुभ ग्रहों की भी दृष्टि हो, या तो वो सूर्य के द्वारा देखे जाते हो। मान लीजिए आपकी कुंडली में सिंह के राहु बैठे हैं तो सूर्य पे उनकी दृष्टि होनी चाहिए या सूर्य उनको देख रहे हो, ये शर्त होगा। ये अगर होगा तो राहु और भी अच्छे हो जाएंगे, और अगर नहीं होगा तो थोड़े कमजोर परिणाम देंगे। मतलब हो सकता है धन थोड़े कमजोर दें, थोड़ा मन व्यवस्थित न रहे, थोड़ा काम रुके, लेकिन है अच्छा। अब बात करते हैं कन्या राशि के लिए। यहां के राहु डिग्री में बलवान होंगे मिथुन की तरह तो बहुत अच्छे परिणाम देंगे, और ये निश्चित रूप से आपको परिस्थितिजनक स्थितियों को समझने वाला, परिस्थिति के हिसाब से व्यक्ति को साहसी और कमजोर बनाने वाला, समय को समझ करके अपना निर्णय लेने वाला और बुद्धिमान बनाने के साथ साथ झगड़ा करके जीतने वाला, कुशाग्र और चपल बुद्धि का बनाते हैं। कन्या के राहु अच्छे परिणाम देते हैं, लेकिन उसमें शर्त है कि वो राहु अगर यहाँ बैठे हो या कहीं भी किसी भी भाव में बैठे हो, उन पे दो शुभ ग्रह की दृष्टि हो या कम से कम बुध उन्हें देख रहे हो या नहीं तो वो राहु डिग्री में बलवान हो, मतलब युवावस्था के या कुमारावस्था के। कन्या के राहु सामान्य माने जाएँगे, इनकी मूल त्रिकोण राशि भी यही होती है, तो यहाँ पे उनको अवस्थागत बल मिलना चाहिए। अब बात करते हैं कन्या के बाद तुला राशि। इसके लिए यहाँ पे अशुभ भी होते हैं, लेकिन व्यापारियों के लिए तुला के राहु बड़े अच्छे माने जाते हैं। इतना ही नहीं, कभी और व्यक्ति अगर अपना खुद का कोई बिजनेस सेटअप कर रहा है या उसमें उसको कोई रुकावट आ रही है और राहु की दशा चल जाए तो इस तुला के राहु में उनको बल मिल जाता है। मतलब तुला के राहु अशुभ होते हैं घर परिवार के लिए, स्वास्थ्य के लिए, दिनचर्या के लिए, आलस्य के लिए, प्रमाद के लिए। कई बार शौक जागता है, नए लोगों से मित्रता होती है, नई महिलाओं से संपर्क होता है, घर में मत, मत, मतभेद होता है, कलह होता है पत्नी से, ये सब देते हैं। लेकिन इसके अतिरिक्त व्यक्ति के व्यापार को बड़ा उजागर रखते हैं। मतलब ये ठीक ठाक है, मैं इसे बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं कहूँगा पर्सनल लेवल पे, लेकिन प्रोफेशनली ये राहु अच्छे माने जाते हैं। तुला के बाद वृश्चिक के राहु शुभ माने जाएँगे, लेकिन यहाँ पे शर्त यह है कि ये अष्टम भाव में न बैठे हों। अगर वृश्चिक के राहु हैं और अष्टम में बैठेंगे तो कष्ट ज्यादा बढ़ा देंगे, फिर आपको मानसिक रूप से भी कष्ट देंगे और फिर शारीरिक रूप से भी कष्ट देंगे। लेकिन अगर लग्न में बैठे हैं, मंगल से दृष्ट हैं, गुरु से दृष्ट हैं, चंद्रमा से दृष्ट हैं, शुक्र से दृष्ट हैं, तो ये वृश्चिक के राहु और डिग्री में भी अगर बलवान हो जाते हैं 12 से लेकर के 18-19 तक, तो ये राहु बड़े अच्छे परिणाम करेंगे। और ऐसी अवस्था के राहु व्यक्ति को राजनीति, नौकरी, पदस्थ अधिकारी और कई बार व्यक्ति को गैजेटेड ऑफिसर बनाने तक का सफर तय करवा देते हैं। मतलब वृश्चिक के राहु करियर के हिसाब से बहुत अच्छे रहते हैं, स्वास्थ्य के हिसाब से परेशान करते हैं, मानसिक अवस्था थोड़ी परेशानी में जाती है और व्यक्ति के विलक्षणता को बाधित भी करते हैं, निर्णय लेने की क्षमता को कमजोर कर देते हैं। ये वृश्चिक के हैं। मतलब यहाँ पे अशुभ थे लेकिन यहाँ पे शुभ हो गए। अब वृश्चिक के बाद धनु की बात करते हैं, तो धनु में ये सामान्यतया तटस्थ हो जाते हैं। मैंने ये बात बहुत पहले भी कार्यक्रम में कई बार कही है। यहाँ न तो वो अच्छे होते हैं न तो वो बुरे होते हैं, लेकिन अगर वो राहु के ऊपर गुरु का संबंध बन रहा है या राहु और गुरु भाग्य भाव में बैठे हैं तो व्यक्ति धार्मिक होता है। आप इसके लिए उदाहरण में आ, बहुत ऐसे लेखकों की कुंडलियों को देख सकते हैं, बहुत ऐसे लोगों की कुंडलियों को देख सकते हैं जिसकी कुंडली में भाग्य भाव में ही राहु गुरु के साथ बैठा है और व्यक्ति समाज को अपनी समस्या से ज्यादा बढ़ करके समाज को देने वाला होता है। बाल गंगाधर तिलक जी की कुंडली में भी ऐसी ही कुंडली के योग बने हैं, शायद मुझे जहाँ तक याद है। तो ऐसी स्थिति में कई बार व्यक्ति आ, अपनी समस्या को भूल जाता है और चाहे कितनी ही चुनौतियों का सामना करता रहे फिर भी वो समाज को बहुत बड़ी बातें दे जाता है। और यहां गुरु के साथ राहु का संपर्क भी जातक का कुछ परेशान तो करते हैं, निश्चित रूप से वो होगा, लेकिन फिर भी व्यक्ति बड़ा श्रेष्ठ होता है, मतिमान होता है और प्रख्यात होता है, विख्यात होता है, कुख्यात नहीं होता, अच्छा होता है, प्रतिभा संपन्न होता है। मतलब कहने का है कि राहु तटस्थ होते हैं धनु राशि में और ये आपको कुछ हद तक अच्छे परिणाम से बढ़ा करके, मतलब पर्सनल लेवल पे थोड़ा कमजोर करते हैं, पर प्रोफेशनली और विश्वव्यापी बनाते हैं और व्यक्ति को चिरंतन सुखी भी बनाते हैं। अब बात करते हैं कि जन्म कुंडली के मकर राशि में राहु अगर बैठ जाते हो, चाहे किसी भी जातक की कुंडली में अगर मकर राशि के राहु बैठे हैं तो ये अच्छे परिणाम देते हैं। मकर में और कुंभ में राहु देव अपने आप को ऐसा मान लेते हैं कि ये मेरे मित्र की राशि है, क्योंकि शनि जो है वो राहुवत होते हैं और राहु जो है वो शनिवत होते हैं। इनका कुछ ना कुछ संपर्क बना रहता है या मिले जुले से परिणाम करते हैं। राहु को पापग्रह इसलिए कहा गया है, इसलिए नहीं कि वो पापग्रह होते हैं, बशर्ते इनको इसलिए पापक कहा गया है क्योंकि ये कई बार अपनी नेचर को बदल देते हैं और इनकी जो प्रकृति है वो कई बार शनि से प्रभावित होते हुए या मंद करते हैं। जैसे मैंने कहा था ना शुरू में कि ये सीमाओं में बांधते हैं, तो एक तरीके से ये ग्रह जो है वो आपको बांध रहा है, आपको सफोकेट कर रहा है, घुटन दे रहा है। ये दशा ऐसी सोच में लाने लगती है कि पता नहीं ये दशा कब बीतेगी, ऐसा स्वास्थ्य से परेशान रहे और ऐसी ऐसी बीमारियां होंगी जिसको आप बड़ा अजीब सा होता है। तो दशम स्थान में या दस नंबर की राशि में राहु शुभ परिणाम देते हैं। कुंभ के राहु भी उतने अच्छे नहीं माने जाते, लेकिन अगर वो शनि के साथ बैठे हैं तो निश्चित रूप से इस दशा में और इस राशि में राहु आपको वो सब कुछ दे सकते हैं जो आपने सोचा नहीं था। कुंभ के राहु, क्योंकि ये नैसर्गिक रूप से शनि की मूल त्रिकोण राशि है, प्राथमिक राशि है, प्रारंभिक राशि तो नहीं है, पर यह मूल त्रिकोण राशि होती है। और राहु किसी भी ग्रह की कुंडली में अगर किसी भी राशि में मूल त्रिकोण में बैठे हैं तो निश्चित रूप से कुछ अच्छे हो जाते हैं। और मीन में सामान्यतया यहां शुभ, यहां सामान्यतया अशुभ, और यहां पे फिर से वापस मीन में आकर के तटस्थ हो जाकर के जातक को अच्छी राशियां, अच्छे राशि का प्रभाव मिलता है। यहां ये बात कह सकते हैं कि मीन राशि के राहु व्यक्ति की कुंडली में शुभ लक्षण से, शुभ प्रभावों से, शुभ परिणामों को देने वाले होते हैं, जिसमें व्यक्ति कई बार बहुत ही ज्यादा चिरपरिचित हो जाता है, राजनीति में आ जाता है, विश्लेषक हो जाता है, महंत बन जाता है, मठाधीश हो जाता है और चैरिटेबल ट्रस्ट बना लेता है, लोगों की नजर में आ जाता है अच्छे कामों के लिए। ये राहु को आप अगर ऐसे समझेंगे तो आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएंगी कि इस तरीके से राहु अच्छा परिणाम करते हैं और ऐसे बुरा परिणाम करते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।